इस समय दुनिया एक अजीब से समस्या में घिरी हुई है। तमाम देश कोरुणा से लड़ने में जुटे हुए है। इस सब के बीच कई तरह की बाते चल रही है। इन अलग-अलग बातों में कुछ लोग कोरोना को लेकर भी तमान तरह की भविश्यवानियों की बाते कर रही हैं। इनी सब को देख कर और सुन कर आज हम आपको बताते हैं फेमस भविश्य वक्ता बाबा वेंगा की कुछ बातें। बाबा वेनका का असली नाम वेंगेलिया पांडिवा दिमित्रोवा था। बाबा वेनका का जन्म 1911 में हुआ था। 12 साल की उम्र में आएक चक्रवात ने बाबा वेनका की आखें छीन ली। आखें चली जाने के बाद बाबा वेंगा को एहसास हुआ कि उन्हें इश्वन ने एक ऐसी शक्ती दी है जिससे उन्हें भविश में होने वाले चीजें पहले से दिख जाती हैं जिसे हम अपनी भाषा में प्रेडिक्शन्स कहते हैं बुल्गारिया की भविश्य वक्ता बाबा वेंगा की मौत उन्हेसो चाचट में हुई थी अपनी मौत से पहले बाबा वेंगा ने कई सारे भविश्वानिया की थी चलिए कुछ भविश्वानिया हम आपको बताए देते हैं 1990 में बाबावेंगा ने भविश्वानी की थी अमेरिकन ब्रिथन विल फॉल आफ्टर बिंग अटेट बाइदा स्टील बर्ड्स बाबावेंगा की ये भविश्वानी सही साबित हुई और 2001 में आतंकवादी संगठन अलकाइदा ने अमारिका के दो प्लेन को हाईजेक कर लिया और ये प्लेन वर्ल्ड ट्रेड सेंटर पर क्रेश हो गए और इसमें करीबन 3000 सिविलियन्स की जान चली गई 26 दिसंबर 2004 में बाबावेंगा की एक और भविश्वानी सही साबित हुई जो सुमात्रा के इंडोनेशिया में हुई बाबावेंगा ने 1990 में एक भविश्वानी की थी A huge wave will cover a big cost with people and towns and everything will disappear beneath the water और ऐसा ही कुछ हुआ जब 9.1 magnitude की शमता सियाई सिनामी ने पुरिया आइलेंड को अपनी चपेट में दे लिया इस त्राजदी में हजारों लोगों की जिंदगी चली गई 20 जनवरी 2009 में बाबावेंगा की 1990 में की गई एक और भविश्वानी फिर से सही साबित हुए बाबावेंगा ने कहा था The 44th President of the United States will be an African-American man Everyone will put their hopes in him इसके बाद African-American बाराक ओबामा ने अमेरिका के 44 राश्टपती पद की शपत ली इसके अलावा बाबावेंगा ने और भी कई भविश्वानिया की है 2020 को लेकर भी उन्होंने कई भविश्वानी की है जिसमें रूस के राश्टपती पुतिन की हत्या से लेकर अमेरिका के राश्टपती ट्रम्प को किसी बीमारी की वज़ज से बहरे हो जाने की भविश्वानिया भी शामिल है वही 2020 को लेकर बाबा वेंगा ने कहा था कि ये साल लोगों के लिए उथल पुथल भरा रहेगा प्रलय और आपता जैसे कई स्थती आएगी जो कि देखने को भी मिल रही है बाबा वेंगा की 2020 को लेकर की गई भविश्वानिया कितनी सही साबित होंगी ये आने वाला वक्त ही बताएगा